नमस्कार दोस्तों यूटूब पर आप देख रहे हो वी आई पी एडिटिंग चैनल और अभी आप जो ये वीडियो देख रहे हो वैसा वीडियो आप बनाना चाहते हो तो ये वीडियो पूरा ध्यान से देखे step by step आपको सिखाया जाएगा तो दोस्तो इस वीडियो में जो भी फोटो दिये गए है वो फोटो आप आसानी से change कर सकते हो और दूसरा फोटो लगा सकते हो और दोस्तो इस वीडियो में आप फोटो फाइल डाउनलोड कर सकते हो तो दोस्तो एक वीडियो पूरा देखना है आपको उसके अंदर बीच-बीच में जो पासवर डाला गया है वही पासवर्寰 आप डालके ये project file आप unlock कर सकते हो तो दोस्तों अभी आपने ये जो वीडियो है वो चालू करते हैं दोस्तों सबसे पहले तो आपको यहाँ पे YouTube खोल लेना है इस तरह YouTube खोलने के बाद आपको search में लिखना है VIP editing channel आपको लिख लेना है और ये जो channel है VIP editing वो खोल लेना है बाद में आप अभी जो वीडियो देख रहे हो वो वीडियो आपको खोल लेना है अभी example के लिए मैं दुसरा कोई वीडियो खोल के आपको दिखा रहा हूँ जैसे कि ये वीडियो में खोल के आपको दिखा रहा हूँ तो वहाँ से आप उस link पर click करके आप एप project file download कर सकते हों जब मैं उस link पर click करूँगा तो दोस्तों यहाँ पर कुछ ऐसा interface आपके पास आ जाएगा बाद में आपको यहाँ पर click करके जो project file है वो download कर लेनी है project file download हो जाने के बाद दोस्तों आपको एक application की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है जखायवर application उसका link में नीचे description में दे दूँगा वहाँ से आप उसको download कर सकते हो तो दोस्तों जखायवर application download हो जाने के बाद आपको open कर लेनी है open करने के बाद दोस्तों इस तरह आपके पास folder आ जाएगे तो जिस भी folder में आपने यह जो project file डाउनलोड की हो और folder आपको खोल लेना है तो दोस्तों यहाँ पे मैंने folder खोल लिया है बाद में आपके पास ऐसे एक file आ जाएगी चमुंडा मा 5RAR करके जो file आ जाएगी बाद में दोस्तों उस file पर इस तरह आपको click कर लेना है बाद में आपको extract here पर click कर लेना है तो दोस्तों extract here पर click करोगे तो सबसे पहले तो आपसे password पूछा जाएगा तो दोस्तों यहाँ पे आपको password डाल देना है तो यह video है पूरा देखना है उसके अंदर जो बीच बीच में password डाला गया है वही password आपको यहाँ डालना है तो यहाँ पे मैं password डाल रहा हूँ तो दोस्तों यहाँ पे मैंने password डाल दिया है अभी मैं ok कर दूँगा ok करने के बाद दोस्तों एक जो file है वह आपके पास खुल के आ जाएगी जो zip file है चामुंडा मा जिप करके एक file आ जाएगी तो दोस्तों इतना हो जाने के बाद आपको बाहर आ जाना है बाहर आने के ब आपके पास कुछ ऐसा interface आ जाएगा तो दोस्तों इस application का link भी मैं नीचे description में दे दूँगा वहां से आप उसको download कर सकते हो बाद में दोस्तों application open कर लेनी है और यहाँ पर यह जो icon दिख रहा है उस तरह click कर लेना है click करने के बाद आपके पास दो option आ जाएगे जो पहला option ह क्लिक कर लेना है उस तरह click करने के बाद यह जो तीन lining है उस पर click कर लेना है और नीचे चले जाना है निचे जाने के बाद my files पर click करना है बात पर internet storage में आपको चले जाना है और यहाँ पर आपके पास इस फोल्डर आ जाएगी है आपके mobile में जितने भी folder है सभी आ जाएग तो यहां से आपने जिस भी फोल्डर में जो project file है एक्स्टे करके रखी है वही file आपको select कर लेनी है तो यहां पे मैं जो यह file है वो select कर रहा हूँ और यहां से मैं done कर दूँगा तो दोस्तों यहां पे done करते ही यहां पे node video application में जो project file यहां आ जाएगी बाद में आपको उस project file पर इस तरह click कर लेना है इस तरह click कर लेना है तो यहां पे node video application में जो project file है load होके यहां पे खुल जाएगी दोस्तों यहां पे यह project file खुल गई है बाद में आपको यहां पे group पे click कर लेना है इस तरह group पे click करना है गरूप पे click करने के बाद दूस्तों यहाँ पे आप देख सकते हूँ यहाँ पे जो PNG photo मैंने डाला हुआ है जो माता जी का जो photo है यह वाले जो photo है उस पर मैंने PNG का photo डाला है और दुसरा जो photo है ओ यानि background photo है तो यहाँ पे मैंने नाम लिखे नहीं है दोस्तो यहाँ पे जो यह फोटो है यहाँ पे आप देख सकते हो यह वाले मैंने फोटो डाले हुए है यहां पर आप देख सकते हो इमेज 2 इमेज 2 करके जो फोटो है वो यह वाले फोटो है तो दोस्तों आप फोटो चेंज करना चाहते हो तो यहां पर आसानी से फोटो चेंज कर सकते हो तो दोस्तों यहां पर मैं फोटो चेंज करके आपको दिखा रहा हो तो दोस्तों यहां प पे आपको थोड़ा इस तरह खिसकाना है तो दूस्तों यह पोटो यह पहला पोटो है तो आप उसको चेंज करना चाहते हो तो दूस्तों सबसे पहले तो यह जो तीन लाइनिंग है उस पर क्लिक कर लेना है लिक करने के बाद आपको यह इमेज पर क्लिक कर लेना है इमेज पर क्लिक करोगे तो इस तरह आपके मोबाल में जितने भी फोर्डर में फोटो हें सभी यहां आ जाएगी तो दोस्तों यहां से आप को कोई भी फोटो सलेक्स कर दूएंधे में जो फोटो है तो यहां से फोटो को इश्पर आदूं से में इस त Corner कर दोił आप आगे पिछह सकते हो बस इतना कर लेना है दोस्तो इस 답र आप फोटो हो और यह बी आप आसानी से चेंज कर सकते हो तो दूस्तो इतना होने के बाद यहाँ पे इस वीडियो में आपको सॉंग डालना है तो song add करने के लिए plus के icon पर click कर लेना है click करने के बाद media में जाना है media में जाने के बाद आपको यहाँ पर load from file पर click कर लेना है click करने के बाद आपके पास ऐसा interface आ जाएगा बाद में आपको यह तीन lining पर click करना है नीचे जाना है और यहां पर जो sound पी करके लिखा है उस पर click कर लेना है तो आपके mobile में जितने भी folder में song होगे वो सबी song यहां पर आ जाएगे तो यहां से आपको कोई भी 30 second का song select कर लेना है तो यहां से मैं कोई भी 30 second का song select करके आपको दिखा रहा हूँ तो दोस्तों यहां पर मैं folder में चला जाओंगा folder में जाने के बाद यहां पर जो download का option है यानि जो download का folder है उसमें मैंने song download करके रखा है तो उसमें चला जाओंगा और यहां से song select कर लूँगा तो यहां पर मैंने song select कर दिया है अभी दोस्तों यह वीडियो पूरी तरह तयार है अभी यह वीडियो को सेव करना है तो यह आइकन पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो ग्रीन कलर का बटन है उस पर क्लिक कर लेना है इस तरह तो यहाँ पे दोस्तो यह process होने के बाद यहाँ पे कुछ process होगी वो process होने के बाद आपका यह video save हो जाएगा तो दोस्तो आपको यह video कैसा लगा like करो share करो और comment में लिखना मत बुलना